युहन्ना का प्रकाशित वाक्य सोलुहा अध्याए फिर मैंने मंदिर में किसी को उंचे शब्द से उन सातों स्वर्गदूतों से यह कहते सुना कि जाओ परमेश्वर के प्रकोप के सातों कटोरों को प्रत्वी पर उंडेल दो सो पहले ने जाकर अपना कटोरा प्रत्वी पर उंडेल दिया और उन मनुश्यों के जिन पर पश्यू की छाप थी और जो उसकी मूरत की पूजा करते थे एक प्रकार का बुरा और दुखदाई फोड़ा निकला और दूसरे ने अपना कटोरा समुद्र पर उंडेल दिया और वे मरे हुए कासा लोहू बन गया और समुद्र में का हर एक जीवधारी मर गया और तीसरे ने अपना कटोरा नदियों और पानी के सोतों पर उंडेल दिया और वे लोहू बन गये और मैंने पानी के स्वर्दूत को यह कहते सुना कि हे पवित्र जो है और जो था तू न्याई है और तूने यह न्याई किया क्योंकि उन्होंने पवित्र लोगों और भविश दक्ताओं का लोहु भाया था और तूने उन्हें लोहु पिलाया क्योंकि वे इसी योग्य हैं। फिर मैंने वेदी से यह शब्द सुना कि हाँ, हे सर्वशक्तिमान प्रभू परमेश्वर, तेरे निर्णे ठीक और सच्चे हैं। और चौथे ने अपना कटोरा सूरे पर उंडेल दिया, और उसे मनुश्यों को आग से जुलसा देने का अधिकार दिया गया, और मनुश्य बड़ी तपन से जुलस गए, और परमेश्वर के नाम की, जिससे इन विपत्तियों पर अधिकार है, निंडा की, और उसकी महिमा करन के लिए मन न फिराया, और पांचवे ने अपना कटोरा उस पशु के सिहासन पर उंडेल दिया, और उसके राज्य पर अंधेरा चागिया, और लोग प्युला के मारे अपनी अपनी जीब चबाने लगे, और अपनी प्युलाओं और फोडों के कारण स्वर्ग के परमेश् के लिए मार्ग तयार हो जाए, और मैंने उस अजगर के मुह से, और उस पशु के मुह से, और उस जूटे भवश्दक्ता के मुह से, तीन अशुद आत्माओं को मेंधकों के रूप में निकलते देखा, ये चिन्ह दिखाने वाली दुष्टात्मा हैं, जो सारे संसार के र जागता रहता है, और अपने वस्तर की चौकसी करता है, कि नंगा न फिरे, और लोग उसका नंगापन न देखें, और उन्होंने उनको उस जगह इखटा किया, जो इबरानी में हर मगिदोन कहलाता है, और सात्मे ने अपना कटोरा हवा पर उंडेल दिया, और मंदिर के सि की उत्पत्ती प्रत्वी पर हुई, तब से ऐसा बड़ा भूइन डोल कभी न हुआ था, और उस बड़े नगर के तीन टुकले हो गए, और जाती-जाती के नगर गिर पड़े, और बड़ा बाबुल का स्मरण परमेश्वर के यहां हुआ, कि वह अपने क्रोध की जलजलाह की मदिरा उसे पिलाए, और हर एक टापू अपनी जगह से टल गया, और पहाणों का पता न लगा, और आकाश से मनुष्यों पर मन-मन भरके बड़े ओले गिरे, और इसलिए कि यह विपत्ती बहुत ही भारी थी, लोगों ने ओलों की विपत्ती के कारण परमेश्वर की न